दूद पीने के बाद भूल कर भी ना खाएं ये 9 चीज़ें वरना गल जाएगा आपका लीवर सड़ जाएंगी आपकी आते और जान तक भी जा सकती हैं आपको जिंदगी भर पच्ताना पड़ेगा नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी चीज़ों के बारे में बताएंगे जिनको आपको भूल कर भी दूद के साथ या दूद पीने के बाद नहीं खाना चाहिए और नहीं आपको ये चीज़ें खाने के बाद दूद का सेवन करना चाहिए क्योंकि दोस्तों इसे आपकी आते सर सकती हैं, आपका लीवर बिलकुल डैमेज हो सकते हैं, और आपकी जान पर भी आसकती हैं, यानि आपकी मोद तक भी हो सकती हैं, इतनी खतरनाक हैं ये चीज़े हैं, तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि वो कौन सी चीज़े हैं, दोस्तों वैसे तो दूद का सेवन भी कुछ चीजों के साथ नहीं करना चाहिए, वरना आपके सरीर को भ्यंकर नुकसान होसकते हैं, आज हम आपको बताएंगे कि दूद का सेवन आपको किन चीजों के साथ नहीं करना चाहिए, दोस्तों जब आप दूद पीते हैं, तो खटी चीजें साथ में ना खाएं या फिर यदि आप खटी चीज़े खाते हैं तो दूद नहीं भी हैं इसके साथ में मूली खाने के तुरंत बाद भी आपको दूद का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपके चहरे और तवचा पर गंबीर बीमारी हो सकती है अलर्जी हो सकती है इसलिए अ उनों का ही उप्योग कभी भी एक साथ नहीं करना चाहिए इनका एक साथ सेवन करने से आपके सरीर को भारी नुकसान होसकता है अगर आप दूद पी रहे हैं तो दही ना खाएं या फिर आप 4-5 घंटे के बाद ही दही खाएं यदि आप दही खा रहे हैं तो दूद पीने में 4-5 घंटे का अंतराल रखें वरना इससे आपका पाचनतंतर कमजोर हो जाएगा और आपकी आते तक सड़ सकती हैं जिससे के आपको भविश्य में बहुत भारी गंबेर प्रणाम भूगदने पड़ सकते हैं दूद के साथ कभी भूलकर भी मचली का सेवन नहीं करना च क्योंकि दूद की तासीर ठंडी रहती हैं जबकि मचली की तासीर गरम रहती हैं दोलों को एक साथ या थोड़ी देर के अंतराल में खाने से आपको अलर्जी की समस्या हो सकती हैं इससे सफेद दाग की समस्या हो सकती हैं जो सफेद दाग चेहरे पर या शरीर पर आ जाते ह दूसरा इससे हमारी liver के damage होने के chances भी बहुत अधिक बर जाते हैं इसलिए दोस्तों यदि आप liver और तफचा से जुड़ी बिमारियों से बचना चाहते हैं जिससे कि आपको तफचा पर कोई निसान ना हो इसलिए आपको इन दोनों चीजों के अंतराल में बहुत अधिक गैप देना चाहिए यानि इन दोनों को साथ में या आगे बीछे भूल कर भी नहीं खाना चाहिए दूद के साथ कभी भी नीमबू, करेला, कठल नहीं खाना चाहिए क्योंकि इससे आपके सरीर को इनफेक्शन, दाद, खाज, खुजली, एकजिमा, आधी के समस्याएं होसकती हैं इनको साथ में खाने से आपके सरीर में एक परकार का जहर फैलने लगता है जिससे आपकी जान पर भी नौबत आसकती हैं जान तक जाने की नोबत भी आसकती हैं इसलिए जब भी आप खटाई, नीमबू, करेला और कठल की सबजी खाते हैं तो आप दूद कम से कम 2-3 घंटे बाद पियें या होसके तो आप अगले दिन ही लें क्योंकि एक दिन आप दूद नहीं पियेंगे तो इससे आपको कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन यदि आपके सरीर में जहर फैल गया या आपके चहरे पर इनफेक्शन हो गया तो उसे ठीक करना बहुत अतिक मुश्किल हो जाएगा दोस्तो आप जिस दिन उडद या मूं की दाल खाते हैं उस दिन आपको दूद नहीं पीना चाहिए उडद की दाल के साथ तो दूद का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपका पाचंतंतर कमजोड हो जाता है और यदि आप अपने पाचंतंतर को मजबूत रखना चाहते हैं तब आपको इस बात का विसेश ध्यान रखना चाहिए दोस्तो कई बार आप तर्बूज खाते हैं और इससे थोड़ी देर बाद ही आप दूद का सेवन भी कर लेते हैं तो वह बिलकुल गलत हैं वैसे दूद और तर्बूज दोनों सरीर के लिए बहुत अधिक फाइदेमंद होते हैं तर्बूज आपके सरीर को हाइड्रेड रखता है क्योंकि इसमें पानी की बरपूर मातरा होती हैं लेकिन इसके साथ दूद बिना बहुत अधिक नुकसान दायक होचकते हैं कीजिए तकि आपके जो रिलेटिव या जानकर कोई भी यदि इस तरहन की कोई गलती करता है तो वो भी इस गलती से बचाएं वैसे दोस्तो मेरे भाई बहुत सारे कहेंगे कि हम ये पहले भी खा चुके हैं हमें कोई फरक नहीं परता तो दोस्तो मैं आपको बता दो कुछ चीजें स्लो पोईजन का काम करती हैं यानि आपके सरीर पर धीरे धीरे असर करती हैं आपके सरीर को बीमारियों का घर बना देती हैं फिर आप बोलते हैं कि मैंने तो ऐसा कोई काम किया ही नहीं ये मुझे बिमारी कैसे होगी है तो दोस्तो इन सब का रीजन लंबे चले से हमारे जो हम खाने में जोगलते करते हैं पानी पीने में जोगलते करते हैं दूद पीने में जोगलते करते हैं उनसे भी ये बिमारिया हमारे स्रीर में लग जाती हैं तो दोस्तो इसलिए आप इन बातों का विसेज ध्यान कें तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लिज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वली वडियो की नोटिपकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तो